नमस्कार मैं नामी का बिहारी निउस से बिहार के कई जीलों में बार की वज़े से एक बार फिर से हलचल मची हुई है जलस्तर में हुई विद्धी की वज़े से ग्रामिनों में चिंता का महौल है जिसमें छपरा के बीन द्वावा सहीत कोटवा पट्टी रामपूर और बरहारा महाजी पंचायतों में बार्किया संका बन गई है अस्थानी ये लोगों का कहना है कि अब इन छेत्रों में आरा और छपरा पूल का संपर्क पूरी तरह से तूट गया है जहां इस पूल से जुरे एप्रोच रोट पर दो से तीन फिट तक पानी बह रहा है जिसके बारे में कोटवा पट्टी रामपूर पंचायत के चकिया गाउं के निचले स्थर के छेत्रों में पानी भढ़ना सुरू हो गया है अगर जल अस्तर इसी तरीके से बढ़ता ही रहा तो आसपास के गाउं की आधियाबादी इसकी चपेट में आने के संभावना हो सकती है जिसे लेकर परसासन पर कोई भी व्यवस्था न करने को लेकर आरोब भी लगाया गया है जहां इसके लिए किसी भी नाव की भी व्यवस्था अब तक नहीं की गई है बात करे कोशी नदी की तो दो महीने के बाद नेपाल के बराच छेतर में कोशी का डिस्चार्ज लगबग धाय लाग क्यूसक पहुश गया है जिसकी बज़ा से बीरपूर बराज और कोशी नदी के जलस्थर में पूरी तरह से वृद्धी होने की संभावना जताई जारी है जिसके लिए विभाग पूरी तरह से अलर्ट पर है बता दें कि अब तक की कोई हाने की संभावना नहीं है लेकिन जब इसके बारे में जल संसादन विभाग के मुख्य भियनता प्रकास दास से बात करने पर उन्होंने बताया कि पहारी छेत्रों में हुई बारिस की वज़ा से कोसी नदिया के जल अस्तर में वृद्धी हुई है बता दें कि पीछले दिनों जुलाई के महीने में भी लगतार सुपावल में हुई बारिस से जल स्तर में हुई वृद्धी कोसी नदि में बार का कारण थी जहां इन नदियों के साथ पटना के दीघा घाट और हाथी घाट में जल स्तर में भी वृद्धी हुई थी अभी के लिए इतना ही अगर हमारे ये वीडियो आपको पसंद आये हो तो हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करे लाइक करे शेयर करे साथ ही बेल आइकन दबानों नम भूले धन्यवाद